अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. चलिए तो शुरुआत करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं एक कोकन की स्पेशल स्वीट डिश जिसका नाम है मदारजी। आइए तो इसे बनाना शुरू करते हैं। Madarji banany Kay liya हमने यहाँ पर एक किलो maida का आटा लिया है, एक naryal ka dudh निकाल लिया है, 750 ग्राम शक्कर पीस कर ले ली है, चार अंडे लगेंगे हमें, 250 ग्राम ghee हमें पिघाल कर ले लेना है, namak, elaichi powder और khanay ka soda, इन चीज़ों का हमें इस्तेमाल करना है। आइए तो इसे मिक्स करते हैं। सबसे पहले तो हमने आटे को सेपरेट कर लिया है क्योंकि एक किलो maida के आटे में एक साथ इतनी सारी चीज़ें डालकर अच्छी तरह से मिक्स नहीं होंगी, तो हमने यहाँ पर आधा आटा जो है वो निकाल लिया है दूसरे बर्तन में। अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून khanay ka soda और वन टीस्पून namak। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे चारों अंडे एक एक करके इस तरह से। अंडा डालने के बाद हमें अंडे को अच्छी तरह से फेंट लेना है। हम यहाँ पर हाथ की मदद से ही फेंट रहे हैं, आप चाहे तो हैंड विस्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अंडों को अच्छी तरह से फेंटने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पिसी हुई शक्कर। पिसी हुई शक्कर हमें थोड़ी-थोड़ी करके डालनी है और इसे मिक्स करते रहना है। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके हमें पूरी शक्कर डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। शक्कर मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें डालेंगे ghee। Ghee हमें आधा अभी डालना है और आधा बाद में डालना है। हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें डालेंगे maida का आटा जो हमने साइड कर कर रखा हुआ था, वो हम पूरा इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमें इसे इस तरह से मिक्स करना है जिस तरह से हम रोटी का आटा गूंदते हैं। हमें इसे गूंदते वक्त इसमें डालना है naryal ka dudh जो हमने निकाल कर रखा था, वो थोड़ा-थोड़ा कर कर हम इस तरह से डालते जाएंगे और इसे गूंदते जाएंगे। coconut milk कैसे निकालें इसकी वीडियो मेरे चैनल पे मौजूद है, मैं यहाँ पर आई बटन में लगा दूंगी, आप वहाँ से देख लीजिएगा। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच elaichi powder। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे बचा हुआ ghee और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमें इसे आटे की तरह ही गूंदना है, इसका सॉफ्ट डो रखना है। ये सारी चीज़ें डालने के बाद हमें दूसरा कुछ नहीं डालना है, इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। जो भी है naryal ka dudh है, ghee है, शक्कर है, उसका पानी वगैरह छूट कर ये आटा अच्छे तरह से नरम हो जाता है। तो हमें इसमें बाकी दूसरा कड़क हो तो पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना है क्योंकि हमें इसे रेस्ट भी देना है। कम से कम पूरी रात हमें इसे रेस्ट देना है, उसके बाद हमें इसे बनाना है। तो दूसरा आप बिल्कुल भी कुछ भी ऐड मत करिएगा।
देखिए तो मदारजी का जो आटा है वो गूंद कर हो चुका है। अब हम इसे एक बर्तन में डाल देंगे और इसे पूरी रात रेस्ट करने रख देंगे। इसे हम डायरेक्ट सुबह में बनाने लेंगे तो हमें इसे अच्छी तरह से ढक कर रख देना है। देखिए तो नेक्स्ट डे जो है वो हो चुका है और हमने इसे पूरी रात रेस्ट करने के लिए रखा था। अब हम इस आटे में से छोटे छोटे पेड़े ले लेंगे। हमें इतने भी छोटे नहीं लेने हैं, रोटी जितने अच्छे खासे बड़े लेने हैं, लेकिन रोटी जैसे ही पेड़े लेने हैं बड़े साइज़ के और इसे इस तरह से रखकर हमें बेलना है। हमें इसे मोटा मोटा ही बेलना है, ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, नहीं तो फ्राई करते टाइम पे मदारजी जो है वो फट जाएँगे। बेलने के बाद हमें इसे इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में काट लेना है। मैं यहाँ पर काजू कतली का शेप दे रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी शेप दे सकते हैं अगर आपके पास शेप कटर हो तो। देखिए तो मदारजी जो है वो फ्राई होने के लिए रेडी हो चुकी है और कुछ मदारजी की तो चोटियाँ भी डली है जो कि मेरी सासू मॉम ने डाले हैं। इस मदारजी को हमने फ्राई करने के लिए बाहर चूल्हे पर ले लिया था क्योंकि गैस पर फ्राई करने के लिए बहुत टाइम जाता है और हमने एक किलो आटे की मदारजी बनाई थी तो काफ़ी सारी थी और काफ़ी टाइम भी लगता है इसे फ्राई होने, तो इसलिए हमने इसे चूल्हे पर ही फ्राई किया। तो आप देख सकते हैं हमने इसे इस तरह से फ्राई किया है। अगर आप इस रेसिपी को अपने घर में बना रहे हो तो सबसे पहले तो आप पाव किलो की ट्राई करिए मदारजी, उसके बाद आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाइएगा। पाव किलो में कितनी चीज़ें लगेंगी वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी। देखिए तो यहाँ पर जो है मदारजी एक तरफ से लाइट ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसे पलट लेंगे और दूसरी तरफ से इसे हल्का ब्राउन होने देंगे और इसके बाद हम इसे दोबारा से पलट लेंगे। अच्छा, ये जो रेसिपी है वो मेरी सासू मॉम की है और उन्हें ही ये बनाने आता है, मुझे इसका बनाने का कोई आइडिया नहीं है। उन्होंने मुझे बताया तब जाके हम लोगों ने बनाई ये। और इस रेसिपी से लेके मेरी कुछ छोटी सी स्टोरी है जो कि मैं आपको बताना चाहती हूँ। ये जो है मदारजी, ये वर्ड मैंने पहली बार सुना था किसी खाने में, ठीक है। मदारजी तो ऐसे मदारी मदारी वो बंदर वाला मदारी वो तो सुनते थे बचपन से, लेकिन यहाँ पर आके पता चला कि खाने वाला भी कोई मदारजी होता है। तो फर्स्ट टाइम जब मम्मी ने बोले कि मदारजी बनाते हैं तो मैंने सोची मदारजी ये क्या होता है, तो बाद में जाके पता चला कि अच्छा ये मदारजी मतलब कुछ एक स्वीट डिश है। उन्होंने मुझे समझाया कि मैं बोली उसका ऐसा नाम क्यों है, तो उन्होंने बोला पता नहीं पहले से चलता आया है इसलिए ऐसा नाम है मदारजी, हम लोगों को भी नहीं पता इसका नाम ऐसा क्यों है। तो ठीक है, पूर्वज लोगों ने इसका नाम रखा है मदारजी, तो ये अभी तक चलता आ रहा है मदारजी। आने वाली जनरेशन में शायद ये कुछ और नाम में बदल जाए।
तो आपको भी अजीब लगेगा इसका नाम सुनकर, इसलिए ये स्टोरी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बाकी ऐसा कुछ नहीं है, बंदर वाला मदारी वाला टाइप अंदर कुछ नहीं है रेसिपी में। आप पूरी रेसिपी देखो, ट्राई करो, बहुत अच्छा बनता है। देखिए तो मदारजी जो है वो रेडी हो चुके हैं। आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।